हेलो गाइज आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल के बादो के ब्लोग में तो आज ज्यादा कुछ काम नहीं है बद दिन पुराना वाला गर को जैसे मैंने पहले वाला ब्लोग में बोला था कि थोर दिया हैं यहां पे मेरा बहुत सारा एक्चली में स्ट्रोबेर का प्लानिता तो सब का हालत बहुत खराब हो गया है तो आज हमको प्लांटेशन करना है मेरा स्ट्रोबेरी का एक्चली में हमको यह भी नहीं पता है कि इसको अच्छा से करता है बद हम लोग आया तो जिस मिट्टी में लगा के रख देते हैं बद इस ताइम मैंने कुछ और ही सोचा है सो मैं आपको दिखाती हूँ कि अभी मेरा यह स्ट्रोबेरी प्लांट का हालत किस हालत में है एक्चली लास्ट ताइम जब इतना अच्छा से तो मतलब हम नहीं लगा है बद लास्ट टाइम यह फेल फेल के मतलब बहुत जाता हो गया था एंड फ्रूट्स भी अच्छा है था स्ट्रोबेरी तो एक्चुली इसका अभी तो फ्लावरिंग सीजन भी स्टार्ट होगे इसका फ्लावर भी निकल गया है ऐसे समय में प्लांट आइटिंग नहीं करना चाहिए पर तभी कोई उपाई भी नहीं है तो इसलिए आज पूरा प्लांट को तो लास्ट टाइम इसको पॉली बेक में ऐसे करके लगाए था तो बहुत अच्छा से फ्रूट्स आयता है इस पार भी डेको फ्रूट्स आना तो सुरू हो गया लेकिन अभी इसका बेरा भी नहीं है तो हालत बहुत खराब हो गया तो आहें ब्रोट डिस बगेट एंड अ यहाँ पे एक संत्रा का गास भी है इसको कैसे करके निकालेगा ओ इसका रूट्स को इसको इसे रूट्स का साथ उखाड लिया इसको सब को निकालके आज कुछ करने वाला है वैसे मेरा पूर भी कम हो गया है तो ऐसे तो मेरा नखुनी खड़ाब हो देगान कंदकिया आखुन तो वैसे हैं कि स्ट्रोवेरी मेरा घर का बच्चलू को बहुत पसंड़े एक अलग से बाद में उसका क्या करने तो अभी हम गर जाएंगे और फिर पॉर्ट में इसको लगाएंगे तो ये मेरे कुछ फ्लार्स है जो मैंने लगाए थे देखो एक्चली मुझे पहले ऐसे प्लार्स लगाने का सोग तो नहीं तब अभी तीन साल जाता हो गए है जब मेरा ब्रेक अप वा था उस समय लाइक मैं बहुत ही हट हुई थी उससे बीच खुद को बिजी रखने के लिए मैंने सुरू क्या था तो इस बीच में देखो यह टोरा टाइट टाइट है मैंने ऐसे कुछ-कुछ फ्लार्स लाइक प्लांट्स इंडोर आउट्डोर जहां तहां से करके मैंने लगा रख्था है मैंने यह ऐसे कुछ पंटेनर मैंने जमा किया है तो इसको यहां से कटके इसे हम दो पोड बनाएंगे इससे यह एक होगा क्योंकि इसका लीट नहीं तक नहीं है पिर इसमें हम मित्ती बरंगे और मित्ती में ऐसे नॉर्मल ही यूज़ करते हूं इन साथ में ग्रेवल्स औ और हम उसको क्यालते है गुबर जो सुवर का एंद गाय का टक्टी से बना होते हैं वो उकी सो लेट स्टार्ट अभी इससे धाव लेके पले हमें कातना है ने को यह लेना याभी इसके साथ मित्टी यहाँ पर पेले सुवर घरता अमीन सुवर का गरता और सुवर का टक्टी है यह सब मित्ती के साथ अभी तो तोरावा बहुत समय हो गया इसलिए यह सब पंकिन कड्डू का प्लांटे देको अपना आप से निकलाया मम्मी उस दिन यहाँ से उखार के लगाया भी था एंद यह टमाटर का भी है तो बिट्टी या से ले लेगा हार फॉर्टिलाइजर के लिए है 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 दबा दबा के बढ़ती कर लिया भी अभी इसको लेके जाएगा आँ अपल अपला फॉर्टा था लेकर कर लेका इसका बढ़ती हो आएगा एड़ के लगाइजर यह थांट्यर प्लाइजर यह कि आप नियां जो कि और रगल्टा उदिक पॉर्व्ड़ को गूर्णाव भी तो प्लाइजर को यह तो है यह ले लिया है अभी इसमें नेल से किली से होल बनाएगा चाहता कि पानी जब प्लान पें पानी देगा तो पानी यहां से धीरे-धीरे करके नीचे गिरेगा पानी आपी सामी कर चाहताखा तो अ inten narciss यहां सेग एका ठांक्या से कि यह पानी अप्ला नोस्मरे करके लग्यरे थे पहले डिम्रुट करें रखा करा य्चिकर नेही साट अन्या रखे एक टो इसमेत captive डेंगा लिग्या थक्ष़्य कंट्ग पानी चीलन यहां से होल से प्लांज भाप नहीं लगा रहेगा हम एसे कश्या हम तो इसलिए यह पानी सुगाइज अभी तिन बच गया लूंज भी किया बीच में एंद वेदर भी बहुत प्लावडी है एंद फाइनली मेरा स्ट्रोवेरी भी हो गया इन गुट न्यूज इस कि बारिश आ रहा है तो यह लोग अच्छा से जिंदा होगा देखो हम कुछ भी नहीं चुरह सब का बोटल का उपर नीचे यूज किया है लुक अधिस ऐसे लगाने का आइडिया यूट्यूब से देखा है एक्चली यह जब स्ट्रोवेरी निकलेग तो यहां से गिरेगा उन पताने यह से होगा की नहीं होगा तो बहुत समय निकल लिया प्लार पोट का मिट्टी भी इदर उदर गिया है अंदर बहुत थालत खरा हो गया अभी बारिस भी आ रहा है तो अभी बरतन थाली दुलाना है और मेरा दिन का काम खतम okay so guys आज का वीडियो अच्छा लगा तो please मेरे वीडियो को लाइक कर दो subscribe कर दो and if you want share भी कर दो and yeah don't forget to hit the bell icon so मिलते हैं मेरे नेक्स ब्लोग में till then bye bye गंदा